हेलो सेकेंड एर्स आई होप योला डूइन फाइन आज के स्वीडियो में हम वाईवा से रिलेटेड कुछ क्योशन्स डिसकस करेंगे जिसमें सबसे इंपोर्टेंट होता है कम्प्लीट डेंचर के पार्ट्स और कम्प्लीट डेंचर की सरफेसिस ये दोनों क्योशन आपसी क प्लाइटर पूशे जा सकते हैं जो कास्ट दी जाते है उसमें एनाटोमिकल लेंडमार्क्स होते हैं वह अलग चीज होती है आप यहाँ पे डेंचर में देख सकते हैं उसके अल ihren को अगर पार्ट्स आपसे पूशे जाते हैं तो आप डेंटल कास्ट के अनाटोमिकल सर्फ इसमें नहीं बताओगे वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और उसी के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिले तो चलिए वीडियो को सबसे पहला क्योशन है surfaces of complete denture जब आपसे surfaces of complete denture पूशा जाता है तो complete denture की 3 surfaces आपको बतानी है इसका जो ठीर्टिकल पाट है उस पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ उस वीडियो का link में description box में आपसे share कर दोंगी पर यहां पर प्रैक्टिकल जब आपको वाईवा में complete denture द इसको क्यों कहते हैं क्योंकि जब हम पेशेंट का इम्प्रेशन लिए यह इंप्रेशन की सारी कॉंटोर्स को डिफाइन करती हैं यहां पर देख सकते हैं रुगे अच्छे से आ रही है, पैलेटल एरिया, फोवेय, पैलेटाइन, यह सारी चीज़े इसमें आ रही हैं, तो इसलिए हम इस surface को impression surface कहते हैं, उसके बाद second surface आती है, polished surface, क्योंकि हम यहां पे polishing करते हैं, ताकि यह दिखने में अच्छा लगें, इसलिए यह होते है, polished surface, उ same आप mandibular में देख सकते हैं, this is impression surface, उसके बाद यहाँ पे polishing हो रखी है, so this will be the polished surface, और जो यह है इसको हम कहेंगे occlusal surface, यह किसी patient का complete denture नहीं है, यह जो basically cast होती है आपकी, उससे जो बनके आता है, यह वो वाला complete denture है, that is ideal आप कह सकते हैं, अब आते हैं, second जो हमारा main question है, that is parts of complete denture, आप से पूशे जाएंगे, यह है complete denture, इसमें आप parts बताओ complete denture के, तो basically complete denture के four parts होते हैं, सबसे पहला, जो यह heat cure का बना हुआ है, that is denture base, इसे हम बोलेंगे denture base, जिसकी अगर definition आप book में देख सकते हैं, the part of denture, that rests on the oral mucosa, जो हम patient को जो पहनाते हैं, तो oral mucosa से यह part touch होता है, तो the part of the complete denture, that rests on the tissues of the patient, oral mucosa of the patient, तो यह हो गया denture base, उसके बाद आती है second part, that is flange, यह होते हैं denture flange, denture flange basically, कहाँ पे जाती है, patient के vestibular area में, ओके, तो flange को हम two parts में divide करते हैं, this is labial flange and this is buccal flange, क्योंकि यह buccal vestibule में जाता है, और यह labial vestibule में जाता है, पर यहाँ पे आपको dental, जो cast होती है, उसमें anatomical, जो landmarks होते हैं, उसमें vestibules होते हैं, और vestibule में, जो यह complete denture के पार जाते हैं, उनको flange कहते हैं, यही difference होता है, जो dental cast होती है, और जो complete denture होता है, इन दोनों में, पेशेंट में यानि की जो dental cast होती है उसमें vestibule होता है और ये होती है flange उसके बाद third part आता है denture border denture border basically क्या होता है ये चीज़ border का मतलब क्या होता है जो किसी दो चीज़ के बीच में जो border होता है तो ये है impression surface और ये है polished surface तो polished surface और impression surface के बीच में जो border होती है that is denture border तो तीन पार्ट अभी तक हम कर चुके हैं parts of complete denture, first is denture base, second is denture flange, labial flange and buckle flange then third point denture border, this is the denture border that is the junction between the impression surface and the flange of the complete denture now the fourth is denture teeth, these are the denture teeth तो ये चार points आपने आज कवर कर ली हैं अब ऐसे ही एक बार mandibular denture में भी हम parts देख लेते हैं इसमें सबसे पहले जो denture base है, this is the denture base जो heat cure का बना हुआ है उसके बाद second is denture flange, denture flange वही maxilla की ही तरह हैं उसके बाद इसमें third lingual flange भी होती है, जो alveolingual sulcus में जाती है ये जाते हैं, बकल vestibule में ये जाते हैं, ये labial flange है तो labial vestibule में जाएगी और जो ये lingual flange है, ये alveololingual sulcus में जाएगी mandibular में और maxillary में यही difference है mandibular complete denture में तीन flange होती हैं और maxillary में दो flange होती हैं, labial and buckle अब third part है denture border, these are the denture borders and fourth part is denture teeth, these are the denture teeth तो एक बार revise कर लेते हैं, जो surfaces होती हैं, वो तीन होती हैं और जो parts होते हैं complete denture के, वो चार होते हैं surfaces में क्या क्या आ जाता है, first is the impression surface second is polished surface and third is occlusal surface उसके बाद इसमें भी same हैं, उसके बाद parts of complete denture first is denture base, second is denture flange and this is denture border the junction between the impression surface and the polished surface and the fourth part is denture teeth so this is all about complete denture, आपको प्रोस्तो ओंटिक्स में जो भी आपका वाइवा होगा, final वाइवा, उसमें complete denture से related दो questions जो पूछे जाएंगे, that is office of complete denture and parts of complete denture तो ये दोनो questions आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए ताकि आप final exam वाले दिन आप अच्छे से reply कर सको so yes, this is all about today's video अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी है, तो ज़रूर आइक करना और उसे के साथ subscribe करके, bell icon ज़रूर प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर वीडियो की notification जो है, वो आपको मिले मैंने आपको पहले भी बताया था, इस से related जो भी theoretical part है उस पे मैंने वीडियो बना रखी है, description box में मैं यहाँ पे आपको उस वीडियो का link शेर कर रही हूँ, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए और उसके अलावा अगर आपको कोई भी doubt पूछना है, किसी और topic पे वीडियो चाहिए है तो आप comment section में मुझे जरूर बताए या फिर अगर आप Instagram पे join करना चाहते हूँ, या फिर कोई doubt पूछना चाहते हूँ तो Instagram का भी link मैंने description box में share किया हुआ है उसके अलावा मैंने email address भी description box में दिया हुआ है आप वहाँ पे भी मुझे message कर सकते हैं अगर आपको कोई भी doubt है इसी के साथ अब मिलेंगे हम next video में तब तक एलिए stay home, stay safe अपनी तयारी जो है वो अच्छे से कीजिए, अच्छे से पढ़िए hopefully आपको ये video अच्छे लगे होगी thank you and be happy